और मेरे भाई लोग कैसे हो? आई होप सब जलसे कर रहे हो। सो गाइस आज है फिफ्थ ऑफ़ नवंबर और आज ही के दिन आपको मार्केट में AMD के जेन 3 वाली सीपीयूज मार्केट में देखने मिल जाएँगे। और आप लोगों में से काफ़ी सारे जन मुझे यार इंस्टाग्राम पे मैसेज करके पूछ रहे थे कि भाई 5600 के साथ कौन सा वाला GPU पेयर करूँ। और ऐसे ढेरों सवाल थे आप लोगों के लिए। कुछ लोग तो ये भी पूछ रहे थे कि भाई 3070 के साथ कौन सा CPU पेयर करूँ। तो मैंने सोचा क्यों ना यार एक CPU plus GPU combo वाला वीडियो फिर से लाया जाए। तो आज की वीडियो में आप लोगों को बताने वाला हूँ top five CPU plus GPU के कॉम्बिनेशन के बारे में, जो कि आप अभी के टाइम पे परचेस कर सकते हो और मस्त ऐसे मज़ेदार Gaming का लुत्फ उठा सकते हो। आहा। अब देखो, ज़रूरी तो नहीं है कि भाई सबको Gaming ही करनी हो तो यार निराश मत होना। इस वाले वीडियो में आप लोगों को Streaming एंड Editing वाले Combo भी बताने वाला हूँ Gaming के साथ साथ। तो वीडियो को पूरा एंड तक देखना, वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाली है। एंड अगर आप हमारे चैनल पर नए हो एंड अगर आपको भी पसंद है इस तरह की पीसी रिलेटेड कंटेंट वाली वीडियो तो मेरे प्यारे दोस्तों कर क्या रहे हो यार, फटाफट से यार हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लो, ये सब्सक्राइब बटन दबा के। एंड उसके बगल में जो बेल नोटिफिकेशन आइकन होगा ना, नीचे आपको दिख रहा होगा, वो बेल नोटिफिकेशन को ऑल पे करके जाना। उससे होगा ये कि फ्यूचर में इस तरह की इस तरह की मतलब पीसी रिलेटेड कंटेंट वाली वीडियोस जो भी डालूँगा ना, उसका पता आपको तुरंत से चल जाएगा। एंड हाँ, कुछ लोग बोल रहे थे कि भाई वीडियो की नोटिफिकेशन नहीं आ रही आपके लेटेस्ट वीडियोस की, तो यार यूट्यूब से मेरी ऑलरेडी बात चल रही है इस वाले इश्यू के रिगार्डिंग। कुछ दिनों में ये वाली प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। एंड तब तक जिसको वीडियो की नोटिफिकेशन नहीं आ रही है, आप लोगों से मेरी गुजारिश है भाई, दिल से गुजारिश है, आप लोगों को जब भी टाइम मिले ना तो दिन में एक बार आप कम्युनिटी पोस्ट चेक कर लिया करो, या तो आप डायरेक्टली यार एक बार चैनल पे विजिट कर लिया करो यार, सिंगल क्लिक ही तो करना रहता है वहां, उससे आपको पता चल जाएगा कि यार अपने चैनल पे वीडियो आई है या नहीं। तो बिना किसी स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। सो गाइस, आज की वीडियो में हमारा जो पहला Combo है ना, आप लोग जानते हो ये किन लोगों के लिए ही, ये है बजट गेमर्स के लिए, क्योंकि हमारे चैनल पे यार हम बजट गेमर्स की बातें कुछ ज्यादा ही करते हैं एंड बजट गेमर्स की तकलीफ मुझसे ज्यादा और कौन समझेगा। अब जो हमारा पहला वाला Combo है, ये वाला Combo आपको बीस हजार के अंदर ही मिल जाएगा, मतलब CPU plus GPU ही आपको बीस हजार के अंदर मिलेगा। ऐसा मत सोचना कि भाई पूरा पीसी ही आपका बीस हजार में तैयार हो जाएगा। तो जो पहले Combo में हमने प्रोसेसर लिया है वो आता है इंटेल की तरफ से I three ninety one hundred F. I know I know ये वाला CPU थोड़ा सा पुराना CPU है, बट अभी काफी सही डील पे मिल रहा है। ये वाला एक इकलौता CPU है ना अभी मार्केट में, जो कि मुझे ऐसा लगता है कि भाई भले ही यार ये ह्यूमन मालवेयर का लोचा आया चला गया या फिर अभी है, उसकी वजह से भाई इसकी प्राइजेस यार ज़्यादा इफेक्ट नहीं हुई है। इसकी प्राइजेस आपको पहले भी कम देखने मिलती थी, अभी भी आपको ये वाला CPU काफी कम प्राइजेस पे देखने मिल रहा है। एंड अगर आप कार्ड वार्ड यूज करते हो ना, तब तो यार ये वाला CPU आप पांच से साढ़े पांच हजार रुपए में परचेस कर सकते हो। एंड फॉर दैट प्राइस बहुत ही चुम्मेश्वरी CPU है, मतलब यहाँ पे आपको फोर कोर्स एंड फोर थ्रेड्स देखने मिल जाते हैं। अप टू 4.2 गीगाहर्ट्ज तक की यहाँ पे आपको बूस्ट क्लॉक देखने मिल जाती है, जो कि काफी मदद करती है यार Gaming के टाइम। एंड साथ साथ में भाई बोनस के तौर पे आपको यहाँ पे इंटेल टर्बो बूस्ट टेक्नोलॉजी 2.0 का भी सपोर्ट देखने मिल गया है। तो ओवरऑल काफी बढ़िया CPU है अगर आप प्राइस को कंसिडर करें तो। एंड हाँ guys, for your kind information मैं आपको बता दूं, इस वाले वीडियो में आपको जो भी CPU plus GPU का Combo बता रहा हूँ, सभी की लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन सेक्शन में मिल जाएगी। तो इनकेस अगर आप बाई करना चाहते हो तो वहां से जाके बाई कर सकते हो। सो इस वाले CPU के साथ हमने पेयर किया एक हमारा प्यारा आर एक्स फाइव सेवेंटी, जो कि काफी बढ़िया ग्राफिक कार्ड है।
पर्सनली इस वाले ग्राफिक कार्ड को मैं पहले अपने पीसी पे यूज कर रहा था, हालांकि मैंने पीसी में काफी सारे अपग्रेड्स कर दिए हैं अब, तो इसके ऊपर भी एक डेडिकेटेड वीडियो आने वाली है, तो वीडियो को मिस नहीं करना चाहते हो तो यार चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। अब मुझे नहीं लगता कि भाई आर एक्स फाइव सेवेंटी के बारे में आप लोगों को बताने की जरूरत है, क्योंकि अगर आप हमारे पुराने सब्सक्राइबर हो तो आप लोगों को पता ही होगा कि यार आर एक्स फाइव सेवेंटी कैसा ग्राफिक कार्ड है। एंड आप लोगों में से काफी सारे जन ऑलरेडी आर एक्स फाइव सेवेंटी यूज कर रहे हैं एंड उसकी परफॉर्मेंस से भाई ऐसे फुल्ली सेटिस्फाइड है। वो बोलते हैं ना भाई फुल सेटिस्फेक्शन मिल गया। तो आर एक्स फाइव सेवेंटी में आपको मिल जाती है चार जीबी की वी रैम। हालांकि ये वाला ग्राफिक कार्ड थोड़ा सा पावर हंग्री ग्राफिक कार्ड है, अगर आप इसको कंपेयर करो एनवीडिया के GPU से तो थोड़ा सा पावर ज्यादा कंज्यूम करता है, बट आप इसके साथ एक अच्छे ब्रांड का 450 वोट का भी पीएसयू यूज कर सकते हो। एंड इसकी प्राइस की बात करूं तो ये वाला जो ग्राफिक कार्ड है भाई फिलहाल आप लोगों को पता है अमेज़न के ऊपर तो काफी महंगा मिल रहा है। अदर साइट्स पे चेक कर लेना, ऑफलाइन एक बार चेक कर लेना, बारह से साढ़े बारह हजार रुपए तक आराम से आपको देखने मिल जाएगा। तो ये था हमारा पहला Combo हमारे प्यारे बजट गेमर्स के लिए। अगर आप बीस हजार के अंदर एक CPU plus GPU combo ढूंढ रहे थे Gaming के लिए तो इस वाले Combo को आप कंसिडर कर सकते हो। नाउ गाइस चलते हैं अपने दूसरे Combo की तरफ। अब जो हमारा दूसरा Combo है इसकी जो आपको प्राइस पड़ने वाली है वो ट्वेंटी फाइव थाउजेंड के अराउंड पड़ने वाली है। सो गाइस इस वाले Combo में हमने CPU यूज किया है एएमडी की तरफ से Ryzen three thirty one hundred. AMD की तरफ से अभी नया नवेला CPU है, मतलब वो नई नवेली दुल्हन होती है ना उस टाइप की। अब ये वाला जो CPU है सेवन नैनोमीटर के फिनफेट टेक्नोलॉजी पे बना हुआ है, इसमें आपको थ्री पॉइंट सिक्स गीगाहर्ट्ज की बेस क्लॉक देखने मिल जाती है, अप टू 3.9 गीगाहर्ट्ज तक की आपको यहाँ पे बूस्ट देखने मिल जाती है। अठारह एमबी की यहाँ पे आपको एल थ्री कैश देखने मिल जाती है। साथ साथ में ये 65 वोल्ट की टीडीपी के साथ आता है। तो ओवरऑल यार स्पेक्स काफी बता दिया, अब बता देता हूँ CPU बढ़िया है। अगर आपको दस हजार रुपए के अंदर एक CPU चाहिए स्पेशली Gaming के लिए तो आप इस वाले CPU को कंसिडर कर सकते हो। इसकी भी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन सेक्शन में मिल जाएगी। एंड इसके साथ आपको पेयर करना है हमारा प्यारा GTX 1650 Super। अब ये वाला जो ग्राफिक कार्ड है पंद्रह हजार के अंदर अगर आपको कोई ग्राफिक कार्ड चाहिए था तो ये ग्राफिक कार्ड बेहतरीन ग्राफिक कार्ड है, बेहतरीन वैल्यू ऑफर करवाता है, लेटेस्ट गेम्स में भी एफपीएस दबा के निकालता है। एंड इस वाले ग्राफिक कार्ड में आपको मिल जाती है चार जीबी की वी रैम, बारह सौ अस्सी यहाँ पे आपको कूड़ा कोर्स देखने मिल जाते हैं। G D D R six edition है ये। तो अगर आपका बजट पच्चीस हजार रुपए के अराउंड था एंड अगर आपको चाहिए था एक CPU plus GPU का Combo और आपको करनी थी Gaming, तो इस वाले Combo को आप कंसिडर कर सकते हो। अब अगर आपको Streaming एंड Editing भी करनी है, साथ साथ में आपको बढ़िया वाली Gaming भी करनी है, तो ये वाला Combo आपके लिए है। हमारा जो तीसरा Combo है इसमें हमने CPU लिया है Ryzen five thirty five hundred X। अब ये वाला जो CPU है अभी अभी हमको यार देखने मिला है, हालांकि पहले ये मार्केट में आपको नहीं मिलता था, इसकी जगह आपको ओनली थर्टी फाइव हंड्रेड मिलता था, बट फिलहाल स्टॉक में आ गया है ये वाला CPU। एंड प्राइस को कंसिडर करो तो ठीक ठाक सी आपको वैल्यू ऑफर करवाता है। एक हेक्सा कोर वाला CPU, इस वाले CPU में आपको six core and six threads देखने मिल जाते हैं एंड यहाँ पे आपको base clock and boost clock भी काफी अच्छी खासी देखने मिल जाती है। तो अगर आप एक ऐसे व्यक्ति थे जो कि यार अच्छे खासे पैसे इन्वेस्ट कर रहे हो तो यार आपको Streaming, Editing एंड Gaming भी करनी है, मतलब हो सकता है अभी आप Gaming के लिए ले रहे हो बट आप अपने सिस्टम को थोड़ा सा फ्यूचर प्रूफ कर रहे हो, हो सकता है फ्यूचर में आपको Streaming करनी हो या फिर एडिटिंग करनी हो, तो इन सिनारियोज के लिए ये वाला CPU आपके लिए काफी बेहतरीन CPU साबित होने वाला है। अब इसकी प्राइस की बात करूं तो फिलहाल ये वाला CPU आपको सही प्राइस पे मिल रहा है। आपको ये वाला CPU फिलहाल फिफ्टीन थाउजेंड रुपीज में आराम से देखने मिल जाता है। अगर आप परचेस करना चाहते हो तो पता है आपको क्या करना है। अब इस वाले CPU के साथ आपको पेयर करना है इनो थ्री डी का RTX 2060। अब ये वाला एक चीपेस्ट ग्राफिक कार्ड है जिसमें आपको रे ट्रेसिंग का सपोर्ट देखने मिल जाता है एनवीडिया की तरफ से। तो अगर आप बजट में रहकर भाई रे ट्रेसिंग का लुत्फ उठाना चाहते थे तो आप इस वाले ग्राफिक कार्ड को कंसीडर कर सकते हो। इस वाले ग्राफिक कार्ड में आपको मिल जाती है छह जीबी की वी रैम एंड ये वाले जो ग्राफिक कार्ड है ना, इतना कैपेबल ग्राफिक कार्ड है कि तीनों चीज आपको आराम से करवा सकता है। फिर चाहे आपको एडिटिंग करनी हो एडोबी प्रीमियर प्रो जैसे सॉफ्टवेयर पे या फिर सोनी वेगास जैसे सॉफ्टवेयर पे, या फिर आपको खेलने हो बैटलफील्ड फाइव, जी टी ए फाइव या फिर रेड डेड रिडेम्पशन टू जैसे गेम्स, तो आप इस वाले Combo के साथ रहकर आराम से इन गेम्स का लुत्फ उठा सकते हो। एंड अगर आप Streaming भी करना चाहते हो तो इस वाले Combo पे आप आराम से कर पाओगे बिना किसी दिक्कत के और आपकी Streaming चलेगी एकदम मक्खन। एंड इस वाले ग्राफिक कार्ड की प्राइस की बात करूं तो इनो थ्री डी का अगर आप ये वाला GPU लेते हो तो छब्बीस से अट्ठाईस हजार रुपए में आपको आराम से देखने मिल जाएगा। सो गाइस चलते हैं हमारे चौथे Combo की तरफ। अब जो हमारा चौथा वाला Combo है ये भी मल्टीपर्पज Combo है, सारे काम आपको आराम से करवा सकता है। इसमें हमने CPU लिया है Ryzen फाइव थर्टी सिक्स हंड्रेड। अब ये वाला जो प्रोसेसर है इसमें आपको मिल जाते हैं छह कोर्स एंड बारह थ्रेड्स, साथ साथ में ये आपको ऑफर करता है अप टू फोर पॉइंट टू गीगाहर्ट्ज तक की बूस्ट क्लॉक, थर्टी फाइव एमबी की यहाँ पे आपको एल थ्री कैश देखने मिल जाती है जो कि काफी है। एंड थर्टी टू हंड्रेड मेगाहर्ट्ज तक की रैम फ्रीक्वेंसीज को सपोर्ट करता है ये वाला CPU. प्राइस की बात करूं तो भाई इस वाले CPU की यार डिमांड काफी ज्यादा है एंड स्टॉक काफी कम है, उसकी वजह से ये वाला जो CPU है हमेशा ज्यादातर यार टाइम ओवर प्राइस्ड ही रहता है। फिलहाल अगर आप अमेज़न पे चेक करते हो तो आपको बीस से इक्कीस हजार रुपए में देखने मिलेगा, बट भाई उस प्राइस पे तो कंसीडर ही मत करना। अगर आपको ये वाला CPU 16 से अठारह हजार रुपए तक देखने मिल जाए तो आप इस वाले CPU को कंसीडर कर सकते हो। बाकी अगर आप इसका अल्टरनेटिव लेना चाहते हो तो आप ले सकते हो थर्टी सिक्स हंड्रेड एक्स या फिर थर्टी सिक्स हंड्रेड एक्स टी। और कुछ दिनों पहले मैंने देखा था थर्टी सिक्स हंड्रेड एक्स टी अमेज़न के ऊपर डील में मिल रहा था इक्कीस बाईस हजार का, तो बाईस हजार तक अगर आपको लेना था तो आप इस वाले CPU को कंसिडर कर सकते हो। बाकी इस वाले बेहतरीन CPU के साथ आपको पेयर करना है एक बेहतरीन ग्राफिक कार्ड RTX 3070। अब ये वाला जो ग्राफिक कार्ड है इसमें आपको मिल जाते हैं five thousand eight hundred and eighty eight CUDA cores, काफी ज्यादा कूडा कोर्स है ना। ये वाला जो ग्राफिक कार्ड है आता है एट जीबी की वी रैम के साथ। इस वाले ग्राफिक कार्ड में आपको टू फिफ्टी सिक्स बिट का मेमोरी इंटरफेस देखने मिल जाता है। एंड हाँ, खुशखबरी तो ये है भाई इस वाले ग्राफिक कार्ड के ऊपर अभी रिसेंटली ही प्राइस कट हुआ है। आपको पहले ये वाला graphic card around fifty one thousand rupees में देखने मिल रहा था, बट अभी प्राइस कट के बाद ये वाले ग्राफिक कार्ड को आप खरीद सकते हो फोर्टी फोर थाउजेंड फाइव हंड्रेड रुपीज में। एंड ये वाली प्राइस काफी सही प्राइस है इस वाले ग्राफिक कार्ड के लिए। तो अगर आपका बजट था sixty two sixty five thousand rupees खाली Combo के लिए तो आप इस वाले Combo को कंसिडर कर सकते हो। काफी बेहतरीन Combo है, काफी अच्छी खासी Gaming भी करवा देगा।
ओवरऑल एक मल्टीपर्पज Combo है, आप इस वाले Combo के साथ भाई कुछ भी कर सकते हो, लिटरली कुछ भी कर सकते हो। एंड इस वाले Combo में जो हमने ग्राफिक कार्ड लिया है ना भाई, 1440p तक तो आराम से आपको Gaming करवा सकता है। तो दोस्तों फाइनली वो टाइम आ गया है जिसका आप लोगों को बेसब्री से इंतजार था। अब हमारा जो लास्ट वाला Combo है काफी बेहतरीन Combo है यार। एंड ये वाला Combo उन लोगों के लिए है भाई जिनकी रहती है जेबें गरम, खाते हैं वो वड़ा पाव नरम। तो इस वाले Combo में हमने लिया है एक Ryzen 5 5600X जो कि काफी बेहतरीन CPU है। बेहतरीन CPU इसलिए है क्योंकि इस बार भाई AMD ने सिंगल थ्रेड परफॉर्मेंस में काफी अच्छा मुकाम हासिल कर लिया है। इंटेल के i9 को भाई सिंगल थ्रेड परफॉर्मेंस में ये 6 कोर वाला CPU 10 कोर वाले CPU को बीट कर दिया है। मतलब सोचो काफी बेहतरीन CPU है। अब इस वाले CPU में आपको 6 कोर्स एंड 12 थ्रेड्स देखने मिल जाते हैं। 3.6 गीगाहर्ट्ज की बेस क्लॉक देखने मिल जाती है, अप टू 4.6 गीगाहर्ट्ज तक की यहाँ पे आपको बूस्ट क्लॉक देखने मिलती है जो कि इंसेन है। 32 एमबी की यहाँ पे आपको L3 कैश देखने मिल जाती है। एंड इस वाले CPU की जो प्राइस रखी गई थी वो 299 डॉलर्स थी, बट इंडिया में भाई साहब आते आते आप लोगों को तो पता ही है जो CPU and GPU की प्राइसेस होती है वो उतनी सी बढ़ जाती है, मतलब काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाती है। तो ये वाले CPU की इंडियन प्राइस की बात करूँ तो ये आपको अराउंड, अंदाजा बता रहा हूँ ठीक है, एग्जैक्ट प्राइस मत समझ लेना, ये आपको अराउंड 25 से अट्ठाईस हजार रुपए तक देखने मिल सकता है। अब इस वाले CPU के साथ आपको पेयर करना है AMD का RX 6800 एंड इस वाले GPU में आपको मिल जाती है 128 MB की इन्फिनिटी कैच। एंड प्राइस की बात करें तो ये वाला GPU आपको मिल जाता है 579 डॉलर्स में। अब अगर आप सोच रहे थे कि इसकी इंडियन प्राइस कितनी होगी तो भाई मुझे भी एग्जैक्टली पता नहीं है, बट जहां तक मेरा मानना है आपको ये वाला GPU 50,000 के अराउंड देखने मिल जाना चाहिए। अब देखते हैं इंडियन प्राइस कितनी होती है इस GPU की। तो ये था हमारा लास्ट वाला Combo. अब लास्ट वाले Combo में हमने AMD का लेटेस्ट CPU plus latest GPU इसलिए पेयर किया है क्योंकि AMD ने अभी स्मार्ट एक्सेस मेमोरी इंट्रोड्यूस किया है। अब इस वाले टेक्नोलॉजी में होता यह है कि अगर आप AMD के लेटेस्ट CPU plus GPU को पेयर करते हो ना तो आपको Gaming में भाई अप टू 13% तक परफॉर्मेंस में इंक्रीमेंट देखने मिल जाएगा, जो कि काफी बढ़िया चीज है। इससे हमारे पास एक और रीजन आ जाता है भाई AMD बाबा की तरफ जाने के लिए। तो बस गाइस आज की वीडियो में इतना ही था। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, पसंद आई हो तो यार वीडियो को लाइक जरूर कर देना। एम करते हैं आज की वीडियो पे ओनली 1000 लाइक का, क्योंकि यार जब भी मैं 2000, 3000 या फिर 5000 लाइक मांगता हूं तो आप लोग पूरा नहीं कराते हो। तो इसके लिए मैंने इस वाले वीडियो में काफी कम लाइक एम रखा है। तो आई होप दिल को तसल्ली दिला रहा हूं कि यार आप लोग 1000 लाइक तो आराम से पूरा करवा दोगे। तो बस आज की वीडियो में इतना ही था। मैं विवेक मिलूंगा अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग।